हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज हमारे पास है oppo k12x 5g। आज इस वीडियो में इस फोन का Water Test करूंगा और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों पानी के अंदर जाने के बाद ये फोन ठीक ठाक काम कर पाता है कि नहीं, क्योंकि इस फोन में IP54 का रेटिंग है। वही चेक करेंगे दोस्तों IP54 rating कितना अच्छा काम करता है। देखिए Water Test करने से पहले अबाउट फोन में जाके आप लोग डिटेल्स चेक कर लीजिए। oppo k12x 5g है। सबसे पहले कुछ फिजिकल टेस्ट कर लेते हैं, जैसे कि हम लोग कैमरा को ओपन करेंगे, रियर कैमरा से एक सैंपल खींचेंगे और, अ, सेल्फी कैमरा से एक सैंपल खींच लेंगे। अगर मैं आप लोगों को क्वालिटी दिखाऊं तो क्वालिटी काफी अच्छा है। इवन दोस्तों रियर कैमरा का क्वालिटी देखिए वो भी काफी अच्छा है और डिस्प्ले भी काफी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों। डिस्प्ले में कोई भी प्रॉब्लम है नहीं। चार्जिंग में लगा के देख लेते हैं चार्ज होता है कि नहीं दोस्तों, वो भी चेक कर लीजिए। चार्ज हो रहा है तो चार्जिंग पॉइंट में भी कोई भी प्रॉब्लम है नहीं अभी तक। बाकी दोस्तों साउंड टेस्ट भी मैं आप लोगों को सुना देता हूँ। 300 तक साउंड आप लोग इंक्रीज कर सकते हो, बहुत ज्यादा लाउड साउंड है। नीचे की तरफ सिंगल स्पीकर दिया है, स्पीकर का क्वालिटी काफी अच्छा है। अब चलो फिंगरप्रिंट सेंसर टेस्ट कर लेते हैं। देखिए फिंगरप्रिंट सेंसर काफी फास्ट है, बहुत जल्दी जल्दी ओपन कर रहा है। इवन दोस्तों अगर मैं आप लोगों को फेस अनलॉक दिखाऊं तो फेस अनलॉक भी काफी अच्छा काम कर रहा है। तो सब कुछ अच्छा है। बाकी Water Test के बाद हम लोग देखने वाले हैं। डब्बे के अंदर फोन को रखते हैं दोस्तों। अब चलो हम लोग इसके ऊपर पानी गिराते हैं और देखते हैं दोस्तों Water Test के बाद ये फोन टिक पाता है कि नहीं। और यहाँ पे स्टॉप वॉच को भी ना मैं यहाँ पे स्टार्ट कर देता हूँ दोस्तों। आप लोग ये घर में ट्राई मत करना वरना डैमेज हो सकता है। मैं सिर्फ रिस्क लेकर आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ और इसी बात में लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि बहुत रिस्क के साथ साथ बहुत मेहनत लगता है दोस्तों। तो आप लोग अप्रिशिएट कर सकते हो लाइक और छोटा सा कमेंट करके। आपके फ्रेंड के साथ भी ये वीडियो जरूर शेयर करना। अब चलो दोस्तों चेक करते हैं डिस्प्ले काम करता है कि नहीं, क्योंकि स्मार्ट वाटर टच का ऑप्शन है कि नहीं वो भी देखना बहुत जरूरी है। और देखिए डिस्प्ले के ऊपर पानी है, फिर भी दोस्तों डिस्प्ले कभी कभार काम करता है, कभी कभार, हाँ अभी तो काम कर रहा है, देखिए ठीक ठाक काम कर रहा है। अब चलो कैमरा को ओपन कर लेते हैं। आ, यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग को ऑन करते हैं और यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग को चालू कर देते हैं। देखते हैं पानी के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग होता है कि नहीं। दोस्तों देखिए पानी के अंदर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा है दोस्तों, बहुत बड़ी बात है। बजट में आता है फिर भी आ, पानी के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन है। खैर इस बार वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं, हम लोग थोड़ा सा इसको क्लोज करेंगे। आ, यहाँ पे हम लोग यूट्यूब में ना आ, यहाँ पे साउंड टेस्ट करेंगे। देखिए साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और चलो पानी के अंदर डाल देते हैं। देखिए पानी के अंदर भी दोस्तों स्पीकर काम कर रहा है। और यहाँ पे देखिए,
Dry tears of sorrow.
Lacking all emotion.
दोस्तों थोड़ा सा फटा हुआ आवाज आ रहा है क्योंकि स्पीकर के अंदर पानी जा चुका है, तो स्पीकर थोड़ा सा डैमेज हो चुका है ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी और सब कुछ टेस्ट करेंगे, लेकिन उसके पहले अच्छी तरीके से फोन को ड्राई कर लेते हैं। कैमरा वगैरह हम लोग टेस्ट कर लेंगे। चलो सबसे पहले फिंगरप्रिंट सेंसर, फिंगरप्रिंट सेंसर काम कर रहा है दोस्तों। और एक चीज मैं आप लोगों को बताऊं, फिंगरप्रिंट सेंसर के अंदर पानी जा चुका है, मैं यहाँ पे क्लीन कर दिया था, फिर भी दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर में पानी आ चुका है। और एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, फिंगरप्रिंट सेंसर अच्छा काम कर रहा है। चलो यहाँ पे, यहाँ पे कैमरा के ऊपर थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ और भी क्लियरिटी पिक्चर आएगा। पिक्चर के अंदर जाके एक सेल्फी कैमरा सैंपल खींचेंगे और एक रियर कैमरा सैंपल खींच लेते हैं। अगर मैं आप लोगों को क्वालिटी दिखाऊं तो कैमरा में क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, डिक्रीज हुआ नहीं है क्वालिटी में। इवन दोस्तों अगर मैं आप लोगों को और एक बार साउंड सुना देता हूँ, स्पीकर थोड़ा सा दबा हुआ आवाज आ रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अगर फोन पानी के अंदर चला जाता है स्पीकर डैमेज हो जाएगा। फेस अनलॉक चेक कर लेते हैं, फेस अनलॉक, फेस अनलॉक काम कर रहा है और एक बार टेस्ट करेंगे, फेस अनलॉक काम कर रहा है दोस्तों। देखिए डिस्प्ले अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, टच इशू तो अभी तक नहीं है। बाकी चलो हम लोग चार्ज में लगा के देखते हैं कि चार्ज होता है कि नहीं। यहाँ पे चार्जर में डाल देते हैं। देखिए चार्जिंग पोर्ट के अंदर पानी है, अभी भी पानी है, फिर भी दोस्तों चार्ज हो रहा है, चार्जिंग में भी कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी दोस्तों बैटरी में कितना असर पड़ेगा उसके लिए आप लोग हमारे फुल रिव्यू के लिए जरूर इंतजार करना, क्योंकि पाँच छह दिनों के बाद फुल रिव्यू आएगा और वहां पे ऑब्वियसली एक्सपीरियंस करके बताऊंगा बैटरी में कोई भी इशू है कि नहीं। Water Test के लिए अभी के लिए तो पास कर गया, लेकिन स्पीकर थोड़ा सा डैमेज हो चुका है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।